Hello everyone, आज हम बनाएंगे बचे हुए चावल की क्रिस्पी पकौड़ियाँ। चावल कोई सा भी ले सकते हैं, रात के बचे हुए भी ले सकते हैं और ताज़ा बॉईल किए हुए चावल भी हम यहाँ पे ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक कप के करीब बचे हुए चावल। इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच बेसन इसे बाइंडिंग करने के लिए। दो लिए हरी मिर्ची बारीक काट के, एक लिया है प्याज बारीक कटा हुआ। इसके साथ ही लेंगे एक चम्मच लहसुन और अदरक के पेस्ट को। अगर आप लहसुन नहीं यूज करते हैं तब आप अदरक के पेस्ट को ले सकते हैं। साथ में लेंगे फ्रेश कटा हुआ धनिया पत्ती। डाइजेस्टिंग के लिए लेंगे आधा चम्मच के करीब है ये अजवाइन, क्रश करके लेंगे इसे हाथों से। इसके साथ लेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर। अब इसमें डालेंगे गरम मसाला आधा चम्मच, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। आमचूर पाउडर लेंगे एक चम्मच, नींबू का रस भी इसमें आप ऐड कर सकते हैं, इससे चटपटा फ्लेवर आता है। मिक्स कर देंगे सारे मिक्सचर को। अब इसमें दो से तीन चम्मच के करीब पानी ऐड कर देंगे। ऐसा करने से मिक्सचर हमारा अच्छे से बाइंड हो जाएगा। ज़्यादा पानी इसमें नहीं यूज करना हमें, वरना बैटर हमारा पतला भी हो सकता है। तो बस अब इसे मिक्स कर लेंगे हाथों से अच्छी तरह से और इसे शेप दे देंगे पकौड़ियों का। अपने अकॉर्डिंग आप इसकी छोटी या बड़ी पकौड़ियाँ बना सकते हैं। तो बैटर हमारा अच्छे से बाइंड हो चुका है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। अब ऑयल को पहले से हमने गर्म करने के लिए रख दिया था। एक एक करके सारे पकौड़ियाँ इसमें अब ऐड कर देंगे। अब हमें इन्हें फ्राई करेंगे जब तक कि इन पे अच्छा सा गोल्डन कलर ना आ जाए और क्रिस्पी ना हो जाए ये, तब तक हम इन्हें डीप फ्राई करेंगे। एक एक करके सारी पकौड़ियाँ इसमें ऐड करते जाएंगे। जितना स्पेस है हमारे पैन में उतनी ही इसमें डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। जब ये ऊपर से तैरने लगे तब हम इसकी साइड को चेंज कर देंगे। इस तरह स्नैक्स को फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, जल्दी ही फ्राई हो जाती है ये। दो से तीन मिनट के अंदर ही पूरी तरह से फ्राई होके तैयार हो जाती हैं पकौड़ियाँ हमारी। तो इस तरह से एक नया स्नैक्स बनके हमारे लिए तैयार है। इस तरह के स्नैक्स को हम सुबह चाय के साथ ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं या फिर इवनिंग टी के साथ भी इसका एंजॉय कर सकते हैं। खाने में ये बड़ी टेस्टी लगती है, एक बार आप इसे ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो स्नैक्स हमारे बन के तैयार है, इसे टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे। एक्स्ट्रा ऑयल सारा इसका निकल जाए जिसे। बाकी के बचे हुए स्नैक्स को भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे।
इस स्नैक्स की आप कोई भी शेप ले सकते हैं, टिक्की की शेप में बना सकते हैं, आप इसे पकौड़ियों की शेप में बना सकते हैं। जैसे भी आपको शेप पसंद हो वैसी शेप आप ले सकते हैं। इस तरह से बचे हुए चावल की हम एक नई रेसिपी तैयार कर सकते हैं। तो ये वाले स्नैक्स भी हमारे अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। निकाल लेते हैं इन्हें भी। सारा एक्स्ट्रा ऑयल इसका निकल चुका है, देख सकते हैं आप। तो बस अब इसे एक टिश्यू पेपर पे ले लेंगे। तो बस अब गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसी बचे हुए ऑयल में, गरम ऑयल में डाल देंगे हम। दो साबुत हरी मिर्ची ले ली है मैंने, इसको हम पकौड़ियों के ऊपर डाल देंगे। ये पकौड़ियों के साथ खाने में टेस्टी लगती हैं। तो क्रिस्पी पकौड़ियाँ बन के पूरी तरह से तैयार है। थोड़ा सा चाट मसाला भी इसके ऊपर से हम डाल देंगे। ये पकौड़ियाँ बाहर से देखने में एकदम क्रिस्पी लगती है और अंदर से एकदम सॉफ्ट होती हैं। तो इसे मैंने सर्व किया है मोमोज़ की चटनी के साथ। इसे आप सर्व कर सकते हैं टमाटो केचप या फिर ग्रीन चटनी के साथ भी। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो इसे please like, share and subscribe कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.